हेलो फ्रेंट्स गुड मॉनिंग आज के इस वीडियों में बात करते हैं आख की समस्या जिसमें कि कुछ लोगों के आख पर सूजना जाती है उसका कारण क्या है और फाइनली देख लेंगे कि किस दवा से ठीक होगा पूरी बात समझने की कोशिस करते हैं तो देखी जो आख है उस सरीर का एक बहतरीन कंपोनेंट जो की दुनिया खुबसूरत होने का एभिका कराती है इसमें टोकल आख शे मसल्स हैं जिसको अबलीक मसल्स बोलते हैं तो एक आंख को जो हम लोग लेप्ट राइट इस तरह से उपर नीचे मूब कर रहे हैं तो इसके लिए 6 मसल्स रिस्पांस्विल हैं 6 इस तरफ और 6 इस तरफ अगर वो मसल्स में वीकनेस आजाती है तब फ्लूइड रिटेंशन होने लगता है अब प्रस्ण ए है कि वीकनेस आधी क्यों है तो उसके कई फैक्टर है जैसे यहां पर लिखे हैं एक एजिंग की वज़ासे हो सकता है यह अधिक उम्र के लोगों में हो सकता है कि आई की जो मसल्स हैं वीक हो जाए और दूसरा फै ठीक ठीक नीद नहीं ले पा रहे हूं और निद्रा की सिकाथ हो और तीसरा है एलर्जी एलर्जी हो सकती है चौथा है डर्वनटाइटेस पाच्वा है रिनल डिजीस और छठा है थैराइड इसी तरीके कुछ फैक्टर्स होते हैं जो कि धीरे-धीरे मसल्स की जो स्टेंथ है पावर है उसको कम कर देते हैं तो आई मसल्स कमजोर हो जाती है और कमजोर हो जाने का रेजल्ट क्या है कि फ्लूइड रिटेंशन हो जाता है वहां पे जो सरीर का जो द्रव मेट्रियल हो वही कठा होने लगता है तब सूजन आ सकती है इसके लिए होमेपैथी में बहतर क्या है दाएं हो या बाएं ऊपरी अली पलक में अगर सूजन है तो उसकी मेट्सीन है काली कार और नीची अली मसल्स में सूजन है जो लोवर साइड की आई लिट्स हैं अगर उसमें सूजन है तब एपी स्मेल और कुछ लोगं को ऐसे समस्या होती है कि दोनों आख में सूजन हो जाती है यानि ऊपरी पलक और नीची ली पलक दोनों में सूजन हो जाती है तो उसके लिए दवा है फास्पोरस तो जिसको जैसे सूजन है अपर में सूजन है तो अलग मेट्सीन नीची वाली में सूजन है तो अलग मेट्सीन और उपर और नीचे दोनों सूजन है तो एक तीसरी मेट्सीन तो इस तरह से आप सूजन को कम कर सकते हैं लेने का तरीका सिंपल सा है अगर जिनको उपरी पल में सुजन है तो काली कार्ब 30 पावर के लिए चार बूंद सुभर में क्यों एक टाइम कि फिप्टी इंडेस तक लीजे समस्या से निजात मिलेगा अगर निजली आप में सुजन है तो EP स्मेल 30 इसका भी चार बूंद सुभर में क्यों एक टाइम लेना है और दोनों में सुजन है तो फास फॉरस 30 पावर के लिए लिजे इसका भी चार बूंद सुभर क्यों एक टाइम तो इस तरह से सुजन से मुक्ति मिल सकती है क्योंकि जो आँख है उसका कास्मेटिक बैलू है और लोग ज्यादा संस्ट्य इसलिए हो जाते हैं कि किसी के सामने जाते हैं कहीं पर जाते हैं तो आखे फ्रेंट लाइन आरगन हैं तो खराब लगता है तो कास्मेटिक तो उसका इलाज इस तरह से संभव है तो किसी दोस्त की फर्मा इस पूरी हुई और इसी तरीके के और बेहतरीन वीडियों है इस चैनल पर आप उनको देखते रहें जानकारी बहाते रहें बीमार होनी के संभवना को थोड़ा समलोग कम कर सकते हैं तो आपने पूरा वीडिय दकार द्यानकारी अच्छी लगी थेंक्यू